हेलो एवरीवन, मेरा नाम Dr. Gaurang Krishna है। मैं एक हेयर ट्रांसप्लांट सर्जन और एक डर्मेटोलॉजिस्ट हूँ और पिछले पंद्रह साल से मेडलिंक न्यू दिल्ली में कार्यरत हूँ।
डॉक्टर गौरव, इस वक्त जो मौसम चल रहा है, मानसून आ चुका है, चिपचिपा मौसम है, खासकर इस मौसम में कहा जाता है कि बालों का खास ध्यान रखना चाहिए।
जी
So what's your opinion on this, इस मौसम का क्या प्रभाव पड़ रहा है सर बालों पर?
देखिए, अभी जो नॉर्थ इंडिया में जो टाइम चल रहा है ये बालों के लिए साल का सबसे ख़राब टाइम होता है, क्योंकि इसमें गर्मी भी बहुत ज़्यादा है, मॉइस्चर humidity भी बहुत ज़्यादा है और मानसून का सीज़न चल रहा है। तो ये सब कुछ हमारे बालों के लिए एक कॉन्ड्यूसिव एनवायरनमेंट नहीं है। हमारे सर पे पसीना ज़्यादा आ रहा है, हमारे सर पे ऑयल ज़्यादा आ रहा है, हमें सर को धोने का, साबुन लगाने का, शैम्पू लगाने का आ, की ज़्यादा नीड हो रही है। तो इन सब चीज़ों से, और ये जो मानसून है ये वैसे ही नोटोरियस है, hair साइकिल इसमें डिस्टर्ब हो जाती है जिससे hair fall बहुत बढ़ जाता है। तो कई लोग इस सीज़न, इस समय जो अगस्त सितंबर, जो, जो जुलाई और अगस्त का जो टाइम होता है, काफ़ी ज़्यादा अपने बालों से परेशान रहते हैं। तो इसका जो मेन जो हमारी प्रॉब्लम है, इस समय बहुत सारे लोग एक स्थिति से गुजरते हैं जिसको टेलोजन एफ्लूवियम कहा जाता है या एक लेमैन लैंग्वेज में सीजनल hair fall कहा जाता है। मानसून में हमारे बाल झड़ने स्टार्ट हो जाते हैं क्योंकि कई सारी रूट्स स्लीपिंग फेज, जिसको टेलोजन फेज कहा जाता है, उसमें चली जाती हैं और जो बड़े आसानी से बाल टूट जाते हैं। हम शैम्पू भी ज़्यादा कर रहे हैं, उसमें सर पे रगड़ भी ज़्यादा हो रही है, आ, क्योंकि जल्दबाजी में लोग गीले बालों में ही तेज़ कोम करते हैं, उससे भी hair fall बढ़ जाता है क्योंकि रूट्स समय इतनी स्ट्रॉन्ग फेज में नहीं है, जिससे लोगों को hair fall की प्रॉब्लम आती है। तो इसमें कुछ टिप्स हैं जिससे आप ये जो दो तीन महीने हैं जून जुलाई अगस्त, इसमें आप बालों का बेटर केयर कर सकते हो। एक तो आपको अपने डाइट पे खासतौर से ध्यान देना है। अपने डाइट में protein, omega three, omega six, fatty acids, iron, biotin, इन चीज़ों की मात्रा बढ़ाएं। अगर ज़रूरत पड़ी तो इसी के सप्लीमेंट्स आते हैं, hair सप्लीमेंट्स, हेयर गमीज, वो आप ले सकते हैं। आप शैम्पू जो इस्तेमाल कर रहे हैं वो माइल्ड शैम्पू करें। ट्राई करें कि हफ्ते में तीन बार ऑल्टरनेट डे शैम्पू करना काफ़ी रहता है। और अगर आपको ज़्यादा शैम्पू करने की ज़रूरत है तो ख़ास तौर से आपके लिए इंपॉर्टेंट है कि एक माइल्ड शैम्पू का इस्तेमाल करें, जो आपको ईजिली ऑनलाइन मिल जाएगा या आप किसी डॉक्टर की सलाह से ले सकते हैं। बहुत ज़्यादा गर्म पानी का इस्तेमाल नहीं करना है इस समय, क्योंकि दो वो एक रिलैक्सिंग होता है, बट बहुत ज़्यादा गर्म पानी से बालों में ड्राइनेस आती है, रूखापन आता है, बाल फ्रिजी होते हैं और इजीली ब्रेकेबल हो जाते हैं।
गौरव सर, क्योंकि अभी चिपचिपा मौसम है तो स्वेट तो आ ही रहा है आपके बालों में, मगर उसके साथ साथ आपको भी ध्यान रखना होता है कि ज़्यादा ड्राइनेस ना हो जाए।
हम्म, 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 हम्म।
सो इज़ दिस फैक्ट कि आपको ये दोनों बैलेंस बना के रखने हैं सर?
हाँ, ये ये बिल्कुल बैलेंस बना के रखना है क्योंकि पसीना तो ज़्यादा आ रहा है और हम शैम्पू भी इस वजह से ज़्यादा कर रहे हैं, लेकिन ज़्यादा शैम्पू से हमारा स्कैल्प क्लीन फील हो रहा है, लेकिन हमारे जो बालों का जो नेचुरल ऑयल है वो भी निकल रहा है, जिसके बालों से ड्राइनेस आ रही है जिस वजह से, और इस ड्राइनेस की वजह से बाल ईजिली, जिसको बोलते हैं ना, hair में breakage हो जाती है। तो रूट से नहीं निकलते वो बाल, लेकिन बाल ईजिली टूट जाते हैं। तो यहाँ पे कंडीशनिंग का या हफ्ते में 2-3 बार शैम्पू से पहले ऑयलिंग का एक रोल आ जाता है, उससे आपके बाल ईजिली नहीं टूटेंगे। आ, जब आप शैम्पू कर लें उसके बाद जब बालों को आप सुखा रहे हैं तो बहुत अग्रेसिव ना हो। अगर आप ड्रायर यूज़ कर रहे हैं तो बहुत हॉट सेटिंग में ड्रायर यूज़ ना करें, gently पैड ड्राई करें, थोड़ा सा उसको खुद ड्राई होने दें। कंघी करते हुए आप ट्राई करें ब्रॉड टूथेड कोम, उसका इस्तेमाल करें। अगर आप हेयर ब्रश भी यूज़ कर रहे हैं तो जो थोड़ा सा सॉफ्ट हेयर ब्रश है जो आपको बा, आपके बालों को बहुत ज़्यादा खींचे नहीं, ऐसे बालों का इस्तेमाल करें, इससे आपका hair fall कम होगा।
ये जो बालों की ऊपरी परत है इस टाइम इस मौसम में, जिसे cuticle बोला जाता है मेडिकल लैंग्वेज में, उस पर किस तरीके का प्रभाव पड़ता है इस मौसम में?
तो मेनली cuticle का दो मौसम पे प्रभाव, मौसम का cuticle के ऊपर इतना प्रभाव नहीं है, लेकिन इस मौसम की वजह से जो excessive washing of the hair हो रहा है उससे हमारा cuticle डैमेज होता है, तभी आपको बाल ज़्यादा ड्राई, ज़्यादा फ्रिजी दिख सकते हैं। तो ये एक इनडायरेक्ट इम्पैक्ट है। मौसम का hair के रूट पे इम्पैक्ट होता है, रूट स्लीपिंग फेज में ईजिली चली जाती है इस मौसम में।
थैंक यू, समय देने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया सर।
Thank you.